मेरे माबाप, मेरे बुढ़े सास ससुर, मेरे बच्चे, सब वो वीडियो देख रहे थे। कॉग्रेस के लाखों करोडों लोहों के इस देश की जट्दा वो वीडियो देख रही थी, आपने मुझे गाली थी। सिर्फ इसलिए कि मैं इमानदारी से अपनी पाटी का काप कर रही हूँ। मैं तो रजट शर्मा जी से सीधे सीधे आज पूछना चाहती हूँ। कि जो अपशब्द रजट शर्मा जी ने कहे हैं, वो क्या उनकी आदत है, उनकी फितरत है, कॉंग्रेस और विपक्ष से उनकी नफरत है या मोदी जी का चरण वंदन है। और मुझे लगता है कि कल से भारत के सोशल मीडिया प्लाटफॉर्म्स पर लाखों लोग जो अपनी राय अपनी प्रतिक्रिया एक अभद्र टिपनी के ऊपर दे रहे हैं, उन सब के सामने सार्वजनिक रूप से एक सपश्टिकरण या बयान जरूर आना चाहिए था। मैं थोड़ी सी क्रोनोलोजी बताना चाहती हूं कि असल में हुआ क्या। पहले हम लोग सोच रहे थी कि वो दोनों वीडियो यहां पर दिखाएं पर वो आपको मेरी टाइम लाइन पर जरूर मिलेंगे। यह वाक्या है चार जून का जिस दिन नतीजे लोग सभा चुनाओं के सामने आ रहे थे। और मैं यहीं AICC के प्रांगण में बैठ कर इंडिया टीवी पर बहस कर रही थी। और ट्विटर यानि की एक्स पहले ट्विटर कहा जाता था। उस प्लाटफॉर्म पर भी हमें कई लोगों ने यह वीडियो भेजा। और मैं सच कहती हूँ पहले तो यकीन नहीं हुआ कि रज़त शर्मा जैसे व्यक्ति सार्वजनिक तौर पर एक लाइव डिबेट में इतनी भद्धी गाली का प्रयोग कर सकते हैं। और चुकि जो वीडियो हमें भेजा गया उसमें नीचे वो गाली लिखी हुई भी थी। तो मन नहीं माना कि ऐसा हो सकता है। हम इंडिया टीवी के प्लाटफॉर्म पर गए। वहां से जो उन्होंने खुद फुटेज डाली थी उस फुटेज को निकाला। उस फुटेज की उस क्लिप को निकाला जिसमें ये वाक्या घटित हो रहा है। और वहां पर भी जिसे अंग्रेजी में एक एक्स्प्रेशन कहा जाता है अंडर दब्रेथ, बुदबुदा कर, धीरे से, केवल इस बात पर कि मैं उन्हें टोक रही हूँ, कि कॉंग्रेस पर और अब मैं एक नारी के तौर पर भी एक भारती महिला के तौर पर मैं ये जानना चाहती हूँ रजट शर्मा जी से, कि ये बात सिर्फ एक रागिनी नायक की नहीं है, मैं दस साल से इमानदारी से अपनी पार्टी का पक्ष टीवी पर रख रही हूँ, आप पत्रकार होते सासुर, मेरे बच्चे, सब वो वीडियो देख रहे थे, कॉग्रिस के लाखों करोडों लोहोग इस देश की जग्ता, वो वीडियो देख रही थी, आपने मुझे गाली दी, सिर्फ इसलिए कि मैं इमानदारी से अपनी पार्टी का काब कर रही हूँ, और सिर्फ गाली नह आपने मुझे धमकाना शुरू किया, आपने कहना शुरू किया कि अगर प्रेस कॉन्फरेंस किया जाएगा तो डेफरमेशन का केस करेंगे, मतलब आप चोरी करें, उसके बाद आप सीना जोरी करें, आपको लगता है कि धमकाने से हम डर जाएंगे, और ये आसू सिर्फ इ मेरा अपमान हुआ है, ये आसू इसलिए कि आप सोचते हैं कि सत्ता का घमंड इतना है, हैंकार इतना है, आपको लगता है कि आप कुछ भी करेंगे और बचके निकल जाएंगे, क्योंकि मोदी जी का हाथ आपके उपर है.